देखिएगा थोड़ा सामने। हम अभी मौजूद हैं गया शहर के चंदौती इलाके में और यहाँ पर एक, एक किसान के द्वारा लगभग 14 बीघे में जैविक तरह से सब्जियों की खेती की जा रही है। हम यहाँ तस्वीरों के माध्यम से दिखा सकते हैं कि यहाँ पे कई तरह के सब्जियों की खेती है, जिसमें नेनुआ है, करैला है, कद्दू है, शिमला मिर्च है आदि की खेती यहाँ पर किया जा रहा है। और यहाँ पे तकनीक के माध्यम का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। यहाँ पे ड्रिप इरिगेशन के माध्यम से जैविक तरीके से सब्जियों की खेती की जा रही है। और ये किसान जो धर्मेंद्र कुमार है, इससे लगभग सालाना जो है 10 से 12 लाख रुपए तक जो है इससे उनकी कमाई हो जाती है। बता दें कि गया शहर के आसपास में ही यहाँ पे लगभग 14 बीघे में जैविक तरीके से सब्जियों की खेती की जा रही है और इस उद्देश्य के साथ यहाँ पे जैविक खेती की जा रही है ताकि शहर के लोगों को जो है वो प्योर सब्जी जो है वो लोगों को मिलता रहे। नाम हुआ आपका?
धर्मेंद्र कुमार नाम हुआ सर।
किस तरह की खेती कर रहे हैं आप?
यहाँ हम जैविक खेती कर रहे हैं। जी।
जैविक खेती में क्या कुछ है आपके पास?
जैविक खेती में अभी हमारे पास लगा हुआ है, देख लीजिए बोदी है, नेनुआ है, फिर लगा हुआ है भिंडी है, फिर मूली है लगा हुआ, खीरा भी लगा हुआ है और पपीता है और बीन्स है, यानी बहुत सारे आइटम लगा हुआ है।
तो सब्जी की खेती करते हैं मूल रूप से जैविक तरीके से।
जी, सब्जी जैविक खेती करते हैं और बहुत अच्छे ढंग से हम यहाँ पे किए हुए हैं।
तो हाई टेक्निक मशीन जैसे कि इसमें आप ड्रिप इरिगेशन
जी। सब ड्रिप लगाए हुए हैं पूरे ज़मीन पे।
ड्रिप लगाए हुए हैं।
जी, ड्रिप लगाए हुए हैं।
तो कब से खेती कर रहे हैं जैविक?
ये हम तीन साल से लमसम कर रहे हैं सर।
तीन साल से।
जी, तीन साल से कर रहे हैं।
तो जैविक खेती करने के पीछे कहाँ से आइडिया है, कैसे सोचे कि जैविक खेती करें हम?
जैविक खेती करने का आइडिया हम पहले में कृषि विज्ञान केंद्र से हम मशरूम का ट्रेनिंग लिए थे।
हम्म,
उसी बीच हमको वहाँ से कुछ किसान बताया गया कि चंडी में इसका ट्रेनिंग होता है कृषि का, तो वह बहुत बड़ी कृषि एग्रीकल्चर वहाँ पे है, तो वहाँ से हम कुछ ट्रेनिंग लिए हैं और उसके बाद वहीं से हम फिर यहाँ उसको ढंग से करने लगे उसी हिसाब से।
हम्म, हम्म, हम्म। तो गया शहर के पास में ही कर रहे हैं।
हाँ, गया शहर के बीच टाउन में हम कर रहे हैं।
कितना है ज़मीन यहाँ पे?
यहाँ पे ज़मीन है, ये पूरी है, ये 14 बीघा का प्लॉट है, बाउंड्री मारा हुआ है।
हम्म,
फिर हम इसके बगल में भी हम 14 बीघा लिए, उसमें हम काम शुरू करेंगे और उसके बाद बोध गया में भी हम वहाँ पे मेरा खेती हो रहा है।
ये अपनी ज़मीन है या फिर लीज पर लिए हुए हैं?
नहीं, ये लीज पर हम लिए हुए हैं। हाँ जी, पहले बिल्कुल ये टाड़ था, अभी यहाँ के लोग हैं जो बहुत खुशी हैं कि इस टाड़ में हरियाली कर दिए हैं और बहुत अच्छा लोग आते हैं घूमने के लिए यहीं पे सब्जी उब्जी मेरा सेल भी हो जाता है।
अच्छा अच्छा। हम्म, तो यहीं से मार्केटिंग हो जाता है।
मार्केटिंग लमसम यहीं से है जो ताज़ा ताज़ा तोड़ करके लोग को मिलता है।
हम्म, हम्म। और क्या इनकम हो जाता है इससे आपको?
और इनकम मुनाफा अच्छा खासा हो जाता है लमसम जी।
लगभग क्या होता होगा महीने का?
महीने का एक लाख रुपये के लमसम हो जाता है जी।
कमा लेते हैं। इसमें और स्टाफ वगैरह भी रखे होंगे?
हाँ स्टाफ है, बगल के ही कुछ महिला लोग भी आ जाती है, उन लोग का काम मिल जाता है। चौदह से पंद्रह लोग स्टाफ हमेशा लगा हुआ रहता है जी।
लगा हुआ है।
उन लोग का भी काम यहाँ।
इसमें कृषि विभाग से भी कोई सहयोग वगैरह मिला हो?
कृषि विभाग से हमको सहयोग मिला है।
क्या है?
ये जो ड्रिप लगाए थे उसमें ड्रिप में हमको अनुदान मिला है और हमको अच्छा खासा वहाँ से मल्चिंग ये सब का भी सपोर्ट मिला है। हमारे इस ज़मीन पे डी ओ साहब आकर बताएँ भी कि आपने बहुत अच्छे ढंग से हमारे ऑफिस के पीछे में इतना बढ़िया से खेती किए हुए हैं, हम आपको बत्तीस लाख का ग्रीन हाउस आपको हम इस ज़मीन पे देंगे।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। अच्छा, तो ये जैविक खेती जो कर रहे हैं तो इसमें वर्मी कंपोस्ट का यूज होता होगा, तो कहाँ से ये लाते हैं?
जी। जी, वर्मी कंपोस्ट का यूज होता है। ये हम खुद है जो यहाँ बनाते हैं बोध गया में, वहाँ जो मेरा प्लॉट हुआ। जी जी जी, वहाँ पे बनाते हैं और यहाँ भी हम कुछ दिन में शुरू करने वाले हैं।
अच्छा, वहाँ पे वर्मी कंपोस्ट बनाते हैं। ठीक, thank you.
जी।
गया से Local18 के लिए कुंदन कुमार।